Hello everyone, welcome to Knowducation. So काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं कि delhi University के Registration आखिर कब start होंगे, फॉर्म्स कब तक आउट होंगे, ऑनलाइन होंगे या फिर हमें ऑफलाइन जाकर फिल करने होंगे, और अभी तो आप सबके पेपर भी नहीं हुए हैं तो फिर Registration कैसे होगा। सो, आज के इस वीडियो में हम यही सब जो क्वेश्चंस हैं इन्हें डिस्कस करने वाले हैं। So without wasting any time let's begin with the video. दोस्तों, जनरली delhi University के फॉर्म, Registration फॉर्म जून और जुलाई तक आउट हो ही जाते थे, लेकिन इस बार खेल थोड़ा अलग है और इसका रीज़न है, जैसा कि आप सबको पता ही है, CUET। तो CUET की वजह से इस बार बहुत सारे चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं और उन्हीं में से एक चेंज है Registration फॉर्म्स की डेट्स का। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि CUET के लिए Registration की डेट्स आउट हो चुकी हैं, तो मैं आपको फिर से बता दूं कि जो CUET की डेट्स हैं वो हैं सेकेंड अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी अप्रैल 2022 तक, यानी कि आपको इन डेट्स के बीच में ही CUET का फॉर्म फिल कर देना है। उसके बाद ही जाकर आप CUET देने के लिए एलिजिबल होंगे। अब गाइस, यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, लेट मी क्लियर कि ये डेट CUET की है, जो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होना है उसके Registration के लिए ये डेट्स दी गई हैं। Delhi University की स्पेसिफिक कोई डेट्स अभी तक आउट नहीं हुई हैं और अलग से कोई डेट्स आउट होंगी, कब होंगी, इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन अभी तक है भी नहीं। लेकिन अगर आप लोग delhi University में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये डेट्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि आपको इस बार DU में एडमिशन लेने के लिए CUET ही देना पड़ेगा। चाहे आप किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको इस बार मेरिट बेसिस का ऑप्शन नहीं मिलेगा, इसीलिए आपको CUET का Registration फॉर्म भरना ही पड़ेगा। तो आप चाहे किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आपका टारगेट delhi University है तो आपको ये forms within these dates fill करने ही हैं। इस फॉर्म को भरते वक्त आपके पास बहुत सारी चॉइसेस होंगी, आप जितनी चाहे उतनी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये फॉर्म सिर्फ delhi University के लिए नहीं होगा। जैसा कि मैं उम्मीद करती हूँ आपको पता ही होगा कि ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए फॉर्म है और जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं आप इनमें मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ को सिलेक्ट कर सकते हैं। और सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ ही नहीं, इनफैक्ट जितने चाहें उतने कोर्सेज भी आप लोग सिलेक्ट कर सकते हैं। हालांकि ये सब डिपेंड करेगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर, उसकी बात मैं बाद में करूँगी। बट एक बात ध्यान रखें कि आपने एक बार इस फॉर्म में जितनी यूनिवर्सिटीज़ सिलेक्ट कर ली, बाद में आप सिर्फ उन्हीं यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल होंगे। यानी कि आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप सिर्फ delhi University ही नहीं, बाकी और भी कई सारी यूनिवर्सिटीज़ को सिलेक्ट करके चले, ताकि इन केस आपको DU में एडमिशन नहीं मिलता है तो आप एटलीस्ट बाकी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए एलिजिबल रहें। जहाँ तक रही कोर्सेज़ की बात, तो कोर्सेज़ में भी आप मल्टीपल कोर्सेज सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो आपको थोड़ा देखना पड़ेगा, और ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है ये अभी तक स्पेसिफाइड नहीं है और ये कॉमन भी नहीं है, यानी कि आप जिस यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिफरेंट होने वाला है।
तो ये सब डिटेल्स आपको धीरे धीरे पता चल ही जाएंगी। सेकेंड अप्रैल से फॉर्म्स आउट होने वाले हैं। मैं वीडियो लेके जल्दी ही आऊँगी कि किस तरह से आपको आगे का प्रोसेस इनिशिएट करना है। मेरा सजेशन ये है कि स्टार्टिंग में ही आप बिल्कुल फॉर्म फिल मत कर दें। ऐसा नहीं है कि सेकेंड अप्रैल को फॉर्म आउट हुआ है और आपने उसी दिन फॉर्म भर दिया, ऐसा बिल्कुल भी मत करना। आपको कुछ दिन वेट करना है, at least two to three days. उसके बाद आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन और भी पता चल जाएगी। उसके बाद आप आराम से फॉर्म फिल कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, ये बात भी ध्यान रखें कि आपको लास्ट डेट तक का भी वेट नहीं करना है। ऐसा नहीं है कि आप ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टी अप्रैल तक बैठे हुए हैं फॉर्म का वेट करने के लिए। तो मैं आगे और भी वीडियोस लेके आने वाली हूँ, उसमें मैं आपको और भी काफ़ी सारी चीज़ें आगे धीरे धीरे बताऊँगी कि आपको किस तरह से क्या करना है। ये वीडियो सिर्फ उन बच्चों के लिए थी जिन्हें ये जानना था कि डीयू के रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब आउट होंगे। तो लेट मी क्लियर, डीयू के रजिस्ट्रेशन फॉर्म की कोई एग्जैक्ट डेट नहीं है, लेकिन CUET की डेट्स ऑलरेडी आउट हो चुकी हैं। और ये CUET की डेट्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि यही डेट्स हैं जो आपको अल्टीमेटली delhi University में एडमिशन दिलवाने वाली हैं। क्योंकि जैसा कि मैंने बताया, डीयू में एडमिशन आपको CUET के बेसिस पर ही मिलने वाला है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। कोई भी डाउट हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में।